मसाला पड़ी तो जिसके लिए मैंने यहां पर आटा ले लिया वैं दो बॉल मैंने आटा लिया है अब मैं इसमें आड़ कर दूंगे अजवाइन इसके बाद मैं इसमें आड़ कर दूंगी हल्दी नमक according to taste जीरा पाउडर धनिया पाउडर थोड़ा से आट कर लूंगी इसके बाद थोड़ा से जीरा गोटा जीरा अड़कर लिया है अब जो हमें आप धनिया काट के रखा तो वो आट कर लिया है अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हम एक डो रेडी कर लेते हैं तो मैं इसमें थोड़ा-thोड़ा पानी आड़ करूंगी और एक डो रेडी कर लेती हूं तो दू हमारा एकदम रेडी हो चुका है अब जो हम इसको 15 मिट या 20 मिट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं तो 15 मिट बार अब जो हम आते का छोटे-छोटे लोया बना लेंगे लोया बनाने के वाद अब हम पूड़ी बेल लेते हैं तो मैं थोड़ा साटा ले लिया है और पूड़ी को बेल लूँगी तो पूड़ी मैंने बेल लिया हुआ आप ऐसा ही करके सारे पूड़ी बेल ले अब हम जो है इसको तल लेते हैं आप देख सकते हैं पूड़ी हमारा कितने अच्छे से फुल गया है तो हम दोनों तरफ ऐसे ही फ्राई कर लेंगे तो पूड़ी हमारा फ्राई हो चुका है अब हम बाहार निकार लेते हैं और सर्फ कर लेते हैं तो गाइस मसाला पूरी बन केक देम रेड़ी है आप सुबह सुबह नास्ता में इसको ट्राइ कर सकते हैं तो होब गाइस आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी तो आप मुझे कॉमेंट कीजेगा और मेरे चैनल को लाइक, सस्क्राइब और शेयर कीजेगा